हेलो फ्रेंड्स, देखते ही मुंह में पानी आ गया ना? चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं दीप्ति, मेरी YouTube channel learn with me में आप सबका स्वागत है। आज हम एक Punjabi Gravy बना रहे हैं। उससे आप कई सारी सब्जियां बना सकते हैं। बस एक ग्रेवी बना लो, कई दिनों तक स्टोर करके रखो। कोई अचानक से गेस्ट आ जाए तो आप उससे सब्जी फटाफट बना सकते हैं। सब वैसे सब Punjabi Gravy बनाते हैं अपनी तरह से, आज मेरी तरह से भी सीख कर देख लो, मज़ा आएगा। ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के प्याज, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च और तीन टमाटर। ये सब मैंने चॉप कर लिया है। ये हम सूखे मसाले लेंगे। उसमें मैंने लिया है एक तेज़पत्ता, पाँच से छः लौंग, दो लाल मिर्च, तीन हरी की इलायची, दो बड़ी इलायची, एक सिनेमन का टुकड़ा, आठ से दस काली मिर्च, एक स्टार अनीस, कसूरी मेथी, होल धनिया एंड जीरा। साथ ही में मैंने थोड़े काजू और मगज के बीज लिए हैं, जो ग्रेवी में बाइंडिंग का काम करता है। मैंने एक कढ़ाई ले ली है, गैस चालू करते हैं। फिर उसमें डालेंगे हम घी। ऑयल या घी कुछ भी डाल सकते हैं या बटर भी डाल सकते हैं। मैंने घी डाला है, एक बड़ा सा चम्मच भर के घी डाला है। Punjabisubzi खानी हो और घी या तेल से परहेज नहीं चलेगा। जी भर के घी या बटर डालो, स्वाद रेस्टोरेंट जैसा ही आएगा। वही तो करते हैं रेस्टोरेंट वाले और इसीलिए हमें बहुत अच्छा लगता है। घी गरम हो जाए तो मैं जितने खड़े मसाले लिए हैं वो डाल दूंगी। कसूरी मेथी बाद में डालेंगे, सबसे लास्ट में। बाकी सब इधर मैं डाल रही हूँ। घी गरम हो गया है। फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करना। अब तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना, फ्री है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे मैं वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अब मैंने यहाँ प्याज डाल दिया है।
प्याज, टमाटर मैंने रफली चॉप किया है, ज़्यादा बारीक चॉप करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये सब पीसने ही वाले हैं। और प्याज को भी हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, सिर्फ ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक। वन फोर्थ टीस्पून मैंने हींग डाल दी है, स्वादानुसार नमक डाल दिया है। हम चम्मच चलाते रहेंगे। अब इसमें मैं टमाटर डाल दूंगी, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन वो भी डाल देंगे। अच्छे से गलने चाहिए। पाँच मिनट ढककर रख देते हैं, सिम पे रख देंगे तो टमाटर वगैरह गल जाएगा। चम्मच से ऐसे दबाकर देख लेंगे कि टमाटर गल गए हैं या नहीं। अभी और पाँच से सात मिनट हम पकने देंगे, जिससे हमारी लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्च वो सब अच्छे से पक जाए। अब आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल दूंगी, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दूंगी। सब मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिलाते जाना है। इसके बाद मैं यहाँ पर गरम मसाला डालूंगी। आपके पास जो भी गरम मसाला हो, किसी ब्रांड की ज़रूरत नहीं है। अगर गरम मसाला नहीं है तो पाव भाजी मसाला, छोले मसाला, कोई भी मसाला हो वो डाल सकते हैं। अब मेलन सीड्स और काजू वो दोनों भी मैं डाल दूंगी। अब थोड़ा सा पानी डालकर ढककर उसको पाँच मिनट और पकने देंगे तो काजू और मगज के बीज गल जाएंगे। मैंने भिगो के नहीं लिए हैं, कोई ज़रूरत ही नहीं। देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है। अब हम कसूरी मेथी डाल देंगे और हमारी ग्रेवी रेडी है। अभी इसको ठंडा होने तक हम रख देंगे। ठंडा हो जाए बाद में पीस लेंगे। गैस बंद कर दिया है। चलिए हमारी ग्रेवी ठंडी हो गई है। अब मैं पीस लूँगी। देखो पीस गई और निकाल लिया है। मैंने ज़्यादा ग्रेवी बनाई है, मैं स्टोर करके रखने वाली हूँ। चलिए इससे हम अब एक सब्ज़ी बनाते हैं। एक पैन ले लेते हैं, उसमें अगेन मैं घी डालूँगी।
बटर भी डाल सकते हैं। गरम हो जाए तो यहाँ मैंने एक तेज़पत्ता, जीरा, चार लौंग और एक सिनेमन स्टिक लिया है। घी गरम हो जाए तो मैं ये डाल दूँगी। ये सब डालकर ये चटक जाए, उसके बाद मैंने प्याज कट कर लिए हैं और उसके लेयर्स खोल दिए हैं, वो डाल देंगे। उस पर थोड़ी हींग और नमक डाल देंगे। अच्छे से चलाते जाएंगे, अदरवाइज़ जल जाएगा। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मैंने कश्मीरी ली है, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर और कैप्सिकम जो मैंने डाइस में कट कर लिया है वो डाल दूंगी। थोड़ा सा सोते हो जाए तो इसमें मैंने एक आधा, क्योंकि मेरे पास बड़ा था तो आधा टमाटर डाइस करके रख लिया था, वो डाल देंगे। प्याज, टमाटर और कैप्सिकम को गलाना नहीं है। सॉफ्ट पनीर के साथ ये सब्जियां क्रंची अच्छी लगेगी। अब इसमें मैं पनीर डाल दूंगी। अभी कसूरी मेथी थोड़ा मसल के डालेंगे तो इसकी फ्लेवर अच्छी आएगी। सब कुछ चला के इसमें जो बनाई है ना आपने ग्रेवी, वो मैं ये डेढ़ बड़े चम्मच भर के डाल दूंगी। ग्रेवी हमारी ठीक है तो कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए थोड़ा सा पानी डालकर उबालूंगी। पानी कितना? दो चम्मच जितना, बस that's it. देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है, हमारी सब्जी रेडी है। गैस बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी बनी है ये सब्जी? देखते सच में मुंह में पानी आ गया ना। Thank you for watching.